अच्छा दोस्तों, जैसे कि आप जानते हैं कि पिछले दो स्ट्रीम से मैं प्राइम मिनिस्टर जो हमारे हैं नरेंद्र मोदी जी, उन पे मैं सीरीज कर रहा हूं ये बताने के लिए, इस बात के आ, से लोगों को अवगत कराने के लिए कि देश किस तरह के खतरों से में से जूझ रहा है। और मैंने पिछली बार स्लावोए जिजेक की एक बात कही थी कि फासिज्म जो होता है वो ला, last desperate attempt to save capitalism होता है। तो पूंजीवाद को बचाने का आखिरी अथक प्रयास जो है ये फासिज्म है। तो कुछ बातें मैंने आपके सामने में रखी थी कि किस तरह से संविधान को नष्ट करने की का पूरा प्रयास किया जाएगा, पहला। दूसरा, मैंने ये भी बताया था कि ये लोग कई बार ये डंका बजाते हैं कि हमारे प्रधानमंत्री का तो भाई की जो विदेश नीति बड़ी सफल है, मैंने उसके बारे में भी कुछ बातें आपके सामने में रखी थी। आज उस सीरीज का मैं तीसरा अंक आपके सामने में लेके आता हूं। दुष्यंत कुमार ने कहा है भाई कि मत कहो आकाश में कोहरा घना है, ये किसी की व्यक्तिगत आलोचना है। सूर्य हमने भी नहीं देखा सुबह से, क्या करोगे सूर्य का क्या देखना है। इस सड़क पर इस कदर कीचड़ बिछी है, हर किसी का पांव घुटनों तक सना है। पक्ष और प्रतिपक्ष संसद में मुखर हैं, बात इतनी है कि कोई पुल बना है। रक्त वर्षों से नसों में खौलता है, अरे आप कहते हैं क्षणिक उत्तेजना है, हो गई है घाट पर पूरी व्यवस्था, शौक से डूबे जिसे भी डूबना है। दोस्तों अब मंच पर सुविधा नहीं है, आज कल नेपथ्य में संभावना है। तो नेपथ्य से मेरी आवाज जो है ये आपके तक पहुंच रही है दोस्तों। मेरा चेहरा भले से आपको नहीं दिख रहा है, लेकिन मैं उम्मीद करता हूं कि आप भी अंबेडकराइट होने की अपने कर्तव्य को निभाते हुए अपने संवैधानिक अधिकारों का प्रयोग करके जब कभी वोट करने जाएंगे तो यही कहेंगे, ये ये कहेंगे भाई मोदी जी के पोस्टर देख के कि अब की बार बस कर यार, रक्त वर्षों से नसों में खौलता है, आप कहते हैं क्षणिक उत्तेजना है। तो हमारी उत्तेजना क्षणिक नहीं है, ये कई कई सालों से हमारे जो हमारी जो नसें हैं उसमें खौलता हुआ रक्त है। मैं अपनी बात आपके सामने में यहां से शुरू करता हूं दोस्तों, और मैं उम्मीद करूंगा कि आप इस पूरी जो बात मैं आपके सामने में रखने वाला हूं उसको धैर्यपूर्वक सुनेंगे, वह आप उसी तरह से प्रेम देंगे जैसे अभी तक आपने दिया है।
चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। तो मैं आपके सामने में दुनिया के सबसे बड़े घोटाले के बारे में आज बात करना चाहता हूं। ये मैं नहीं कह रहा हूं दोस्तों, ये कह रहे हैं पी प्रभाकर। पी प्रभाकर जो हैं हमारे देश की वित्त मंत्री, फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन के पति हैं और अर्थशास्त्री हैं। उन्होंने प्रेस को इंटरव्यू देते हुए 27 मार्च 2024 को कहा कि इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम देश का ही नहीं दुनिया का सबसे बड़ा घोटाला है। चलिए मैं आपके सामने में कुछ आंख खोलने वाले तथ्य रखता हूं। ये घोटाला कैसे है देखते हैं दोस्तों। ये बात इस तथ्य को देखते हुए और भी महत्वपूर्ण हो जाती है कि विपक्षी नेताओं और उनके समर्थकों के खिलाफ सीबीआई, ईडी और आयकर विभाग जैसी केंद्रीय एजेंसियों की कार्रवाई में वृद्धि हुई है। नरेंद्र मोदी सरकार द्वारा 2017 में घोषित चुनावी बॉन्ड योजना को लेकर पहले से ही चिंताएं जाहिर की गई थी कि सरकार एक अपारदर्शी प्रणाली लेके आई है। सुप्रीम कोर्ट ने 15 फरवरी को चुनावी बॉन्ड योजना को असंवैधानिक बताते हुए रद्द कर दिया था। साथ ही ये भी चेतावनी दी थी कि इससे परस्पर लेन देन, क्विड प्रो क्यो वाली व्यवस्था को बढ़ावा मिल सकता है। और ये हम सभी लोग जानते हैं ये पूरी कहानी कि एसबीआई ने किस तरह से वो जितने लोगों ने डोनेशन दिया था भाजपा को, उसको छुपाने की किस तरह से कोशिश की थी। लेकिन ये सिर्फ राजनीतिक चंदे और चुनावी बॉन्ड की बात नहीं है, भाजपा को चुनावी ट्रस्टों के माध्यम से भी सबसे ज्यादा रकम मिली है। चुनाव आयोग द्वारा साझे किए गए आंकड़ों के अनुसार 2022-23 में चुनावी ट्रस्टों में द्वारा दिए गए कुल दान का 70% से अधिक भाजपा के हिस्से में गया है। तो वो 30 कंपनियां कौन सी थी जिन्होंने 2018 से 18-19 से 2022-23 के बीच सीधे भाजपा को ध्यान को दान दिया, वे कहां की थी, उन पर क्या आरोप लगाए गए थे, आइए देखते हैं। तो अब मैं आपके सामने में जो तथ्य पेश करने वाला हूं दोस्तों, ये तथ्य चुनाव आयोग और जो हमारी प्रेस है, जो फ्री प्रेस है, News Click, News Laundry, Quint, Caravan magazine और जो सुप्रीम कोर्ट का जो आदेश आया था और स्टेट बैंक के द्वारा आखिरी में जाके प्रोवाइड किए हुए जो जो डॉक्यूमेंट्स उनसे बनाए हुए तथ्य हैं, ये पूरी तरह से आप इसका फैक्ट चेकिंग कर सकते हैं कि किस तरह से एक एक्सटॉर्शन का रैकेट चला है। देखते हैं, आइए। एक एक्सटॉर्शन का रैकेट चलता है 2017 में जब इलेक्टोरल बॉन्ड की शुरुआत देश में की जाती है। वो क्या था? चट छापा पट चंदा।
इधर छापा पड़ा, उधर चंदा भाजपा के खाते में गया। छापा मारने वाली कौन? केंद्रीय एजेंसियाँ। केंद्र में किसकी सरकार है? नरेंद्र मोदी की भाजपा सरकार। इधर पहुँची ईडी, उधर गया चंदा। एक हाथ से इधर, एक हाथ से उधर। सीधा चट और पट वाला काम हुआ है। केंद्रीय एजेंसियों को छापामारी के बाद 30 कंपनियों ने भाजपा को दिए हुए दिए 335 करोड़ रुपए। इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी लेते हैं। वित्त वर्ष 2018-19 से 2022-23 के बीच भाजपा को लगभग 335 करोड़ रुपए का चंदा देने वाली कम से कम 30 कंपनियों को इसी अवधि के दौरान केंद्रीय एजेंसियों की छापेमारी का सामना करना पड़ा। इन कंपनियों में 23 कंपनियाँ ऐसी है जिन्होंने इस अवधि के दौरान पार्टी को 187.58 करोड़ रुपए चंदे दिए, जबकि उन्होंने 2014 से छापा पड़ने की अवधि के बीच कभी भी भाजपा को चंदा नहीं दिया था। इन 23 कंपनियों में कम से कम चार ऐसी हैं जिन्होंने कार्रवाई के चार महीनों के अंदर 9 करोड़ रुपए का चंदा दिया। इनमें से कम से कम छह कंपनियाँ ऐसी हैं जिन्होंने पहले भी भाजपा को चंदा दिया था, लेकिन छापेमारी के बाद के महीनों में चंदे की रकम को और बढ़ा दिया। छह कंपनियाँ ऐसी हैं जिन्होंने कुछ साल पहले भाजपा को चंदा दिया था, लेकिन एक साल चंदा रोक दिया और रोकते ही ईडी की कार्रवाई का सामना करना पड़ा। कम से कम तीन भाजपा के दानदाता जो तीस की सूची का हिस्सा नहीं है, ऐसे हैं जिन पर केंद्र से अनुचित लाभ प्राप्त करने का आरोप लगाया गया था। इसी अवधि के दौरान कुल 32 कंपनियों में से केवल तीन ने कांग्रेस को चंदा दिया। ये आंकड़े वित्त वर्ष 2018-19 से 2022-23 के बीच के चुनाव आयोग के रिकॉर्ड, केस फाइलों और वित्तीय जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी न्यूज लॉन्ड्री, द न्यूज और द मिनट द्वारा की गई पड़ताल के जाँच के निष्कर्ष हैं। कुछ मामलों में कंपनी पर छापे के दौरान या उनके बाद जो चंदा दिया गया था और कुछ अन्य में दान करने वाली कंपनियों को लाइसेंस या मंजूरी मिली थी। इस रिपोर्ट में उल्लेखित प्रकरण केंद्रीय एजेंसियों द्वारा छापे, सर्वेक्षण और भाजपा को चंदा देने के बीच एक पैटर्न का इशारा करते हैं। राजनीतिक फंडिंग के जबरन वसूली से कम न होने के आरोप पहले भी सुर्खियों में रहे हैं। चलिए देखते हैं ये किस तरह से किया गया दोस्तों। सोम डिस्लरीज, मध्य प्रदेश स्थित ये शराब ये शराब समूह छापेमारी के बाद भाजपा को तेजी से दान देने वालों में से एक था। जेके अरोड़ा और एके अरोड़ा बंधुओं ने इस समूह से 2018-19 में भाजपा को सवा चार करोड़ रुपए का दान दिया, लेकिन अगले वित्तीय वर्ष में उन्होंने कोई योगदान नहीं दिया। तो तुरंत 2000 जुलाई 2020 में जीएसटी इंटेलिजेंस अधिकारियों ने दोनों भाइयों को गिरफ़्तार कर लिया और उन पर अल्कोहल आधारित हैंड सैनिटाइजर की बिक्री और आपूर्ति में आठ करोड़ रुपए की टैक्स चोरी का आरोप लगाया। दोनों प्रमोटरों की दो बार पहले की पहले निचली अदालत द्वारा और फिर भोपाल में सत्र अदालत द्वारा जमानत याचिका खारिज हुई, जिसके बाद उन्हें अगस्त में जबलपुर उच्च न्यायालय द्वारा द्वारा जमानत दी गई। जमानत के 10 दिन के अंदर सोम डिस्लरीज ने भाजपा को एक करोड़ रुपए का दान और दे दिया। इसके अलावा उसी वित्तीय वर्ष में अक्टूबर और दिसंबर में दो किस्तों में एक एक करोड़ रुपए का भुगतान फिर से किया गया। एसएनजे डिस्लरीज, ध्यान से सुनते जाइएगा दोस्तों, स्ट्रीम थोड़ी सी लंबी चलेगी, लेकिन ये सारे तथ्य आपके सामने में आने जरूरी हैं कि कैसे एक्सटॉर्शन का रैकेट चल रहा है। एसएनजे डिस्लरीज के मालिक एस एन जय मुरुगन है, वे डीएम के संरक्षक और दिवंगत नेता एम करुणानिधि के करीबी सहयोगी हुआ करते थे। अगस्त 2019 में उन पर टैक्स अधिकारियों ने छापा मारा। चार महीने के बाद उनकी कंपनी ने भाजपा को एक करोड़ पांच लाख रुपए का दान दिया। इसने मार्च 2021 में भाजपा को छह करोड़ का चंदा और दिया। अप्रैल 2021 में तमिलनाडु चुनाव से ठीक पहले टैक्स अधिकारियों द्वारा इनकी यहाँ जांच की गई। 2022-23 में एसएनजे ने प्रूडेंट इलेक्टोरल ट्रस्ट को पांच करोड़ रुपए और दिए। और ये प्रूडेंट इलेक्टोरल ट्रस्ट और कोई नहीं है, इसी इलेक्टोरल ट्रस्ट से ये बार-बार आपको यहाँ पे नाम आएगा, ठीक है, इस इलेक्टोरल ट्रस्ट से भाजपा को चंदा जाता था। आईआरबी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपर्स लिमिटेड, तो जो भी यहाँ पे साथी यहाँ सुन रहे हैं, जो अभी भाजपा का समर्थन करते हैं, उनको लगता है मोदी जी देश की इकोनॉमी के लिए बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, ये उनके ज्ञान जो चक्षु बंद है उनको खोलने का काम करेगा। अगर आपको ये लग रहा है कि आप मोदी सरकार आने के बाद आपका व्यवसाय अच्छा हो जाएगा, हो सकता है कि हो जाए, लेकिन मोदी सरकार आपसे एक्सटॉर्शन करके ईडी के जरिए पैसे वसूली कर लेगी, क्योंकि इस तरह के उदाहरण सामने सुनते जाइए। IRB infrastructure developer limited, Mumbai स्थित यह कंपनी इंफ्रास्ट्रक्चर क्षेत्र की अग्रणी खिला, खिलाड़ी है और वीरेंद्र महस्कर इसका नेतृत्व करते हैं। कंपनी ने पिछले एक दशक में भाजपा को लगातार चंदा दिया है। 2013-14 में 2.3 करोड़ रुपए की राशि से शुरुआत कर 2014-15 में 14 करोड़ रुपए का योगदान दिया, यानी ये पहले ही समर्थक थे, लेकिन चंदे में भारी उछाल उसी वित्त वर्ष में हुआ जिसमें आरटीआई कार्यकर्ता सतीश शेट्टी द्वारा जमीन हड़पने और धोखाधड़ी की शिकायत पर सीबीआई ने पुणे और मुंबई में कंपनी के परिसरों की तलाशी ली। शेट्टी अब इस दुनिया में नहीं है। हालांकि द न्यूज मिनट और न्यूज लॉन्ड्री ये पता नहीं लगा सके कि सीबीआई की कार्रवाई चंदे से पहले हुई थी या नहीं। 2012 में पहली बार शेट्टी की हत्या के मामले में एजेंसी ने कंपनी की तलाशी ली थी और पिछले कुछ वर्षों द्वारा कुछ वर्षों में इसके द्वारा दान बढ़ता ही चला गया। 2014 से 2023 तक आईआरबी और उसकी दो सहायक कंपनियों मॉडर्न रोड मेकर्स और आइडल रोड बिल्डर्स ने भाजपा को चौरासी करोड़ रुपए का चंदा दिया।
एस्ट्रल लिमिटेड, अहमदाबाद स्थित एस्ट्रल लिमिटेड एक पाइप बनाने वाली कंपनी है जिसका मालिकाना हक संदीप इंजीनियर के पास है। 24 नवंबर 2021 को कंपनी के परिसरों पर इनकम टैक्स की छापेमारी की गई और दो महीने बाद इसने भाजपा को एक करोड़ का चंदा दिया। श्री सीमेंट, कोलकाता स्थित यह कंपनी भारत की तीसरी सबसे बड़ी सीमेंट बनाने वाली कंपनी है और इसका नेतृत्व हरि मोहन बांगुर करते हैं। कंपनी ने वित्त वर्ष 2020-21 और 2021-22 में भाजपा को कुल 12 करोड़ रुपए दिए, लेकिन 2022-23 में कोई योगदान नहीं दिया। और जब कोई योगदान नहीं दिया तो क्या हुआ कि पिछले साल जून में टैक्स अधिकारियों ने इनका दरवाजा खटखटाया। इस छापेमारी को विपक्ष ने बदले की कार्रवाई कहा था। जवाब में आयकर विभाग ने कंपनी पर तेईस हजार करोड़ की कर चोरी का आरोप लगाया था, लेकिन इसके एक महीने बाद 11 जुलाई को कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय ने भी टैक्स फाइलिंग, लेन देन आदि के संबंध में श्री सीमेंट के खिलाफ एक निरीक्षण आदेश दिया। विपक्ष के आरोपों को इससे और अधिक बल मिला क्योंकि आयकर विभाग के छापे के कुछ हफ्ते बाद यह कंपनी सांघी इंडस्ट्रीज का अधिग्रहण करने की दौड़ से बाहर हो गई। यह अधिग्रहण अडानी समूह के स्वामित्व वाली अंबुजा सीमेंट ने कर लिया। तो सांघी इंडस्ट्रीज की जो सीमेंट की जो फैक्ट्रियां थी उसको खरीदने के लिए श्री सीमेंट ने भी बोली लगाई थी, लेकिन हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी के परम मित्र गौतम अडानी की जो कंपनी है अंबुजा सीमेंट, वो भी उसे खरीदना चाहती थी। तो इसलिए तुरंत इनकम टैक्स वहां पे पहुंच गई, जिससे श्री सीमेंट के ऊपर दबाव बनाया जा सके और आखिरी में अडानी ने ही खरीद लिया। यूएसवी प्राइवेट लिमिटेड, मुंबई स्थित ये फार्मास्यूटिकल और बायोटेक्नोलॉजी कंपनी की शुरुआत स्वतंत्रता सेनानी, समाज सुधारक और व्यवसायी विट्ठल बालकृष्ण गांधी ने की थी। अब इसका नेतृत्व उनकी पोती लीना गांधी तिवारी कर रही हैं, जिन्हें देश की दूसरी सबसे अमीर और समाजसेवी के रूप में देखा जाता है। कंपनी सक्रिय फार्मास्यूटिकल सामग्री से लेके पेप्टाइड्स और इंजेक्टेबल्स जैसे उत्पादों के कारोबार में है। यूएसवी प्राइवेट लिमिटेड से जुड़े 20 परिसरों पर सितंबर 2017 में आयकर विभाग ने छापा मारा। कंपनी पर अपनी दवाएं लिखने के लिए डॉक्टरों को कमीशन देने का आरोप था। छापे के एक महीने के अंदर 17 अक्टूबर को कंपनी ने भाजपा को 9 करोड़ का चंदा दिया। क्रिस्टी फ्रीड फ्रीड ग्राम, नमक्कल स्थित यह खाद्य ये ये फूड प्रोसेसिंग कंपनी पूरे तमिलनाडु के स्कूलों में मिड डे मील के लिए खाद्य सामग्री सप्लाई करती है।
कंपनी ने 2017-18 में भाजपा को एक करोड़ का भुगतान किया था। जुलाई 2018 में इसके परिसरों की तलाशी ली गई, जिसमें कर अधिकारियों ने 1300 करोड़ से अधिक की अघोषित आय जब्त करने का दावा किया और कंपनी पर राजनेताओं और नौकरशाहों को रिश्वत में 2400 करोड़ देने का आरोप लगाया। 2020 में कंपनी ने एक याचिका दायर कर दावा किया कि वो इनकम टैक्स विभाग के साथ एक समझौता करना चाहती है, लेकिन इस याचिका को मद्रास हाई कोर्ट ने खारिज कर दिया। वहीं इसी वित्तीय वर्ष 2020-21 में कंपनी ने भाजपा को 1.96 करोड़ रुपए दिए और इस तरह साल 21-22 और 22-23 में पार्टी को कुल 3.82 करोड़ रुपए दिए गए। यानी जहाँ से पैसा नहीं मिला, वहाँ पहुँच जाओ। चट छापा, झट चंदा, यशोदा हॉस्पिटल। ये हैदराबाद स्थित समूह में अस्पतालों की श्रृंखला चल, श्रृंखला चलाता है, जिसमें चार अस्पताल, चार हार्ट इंस्टीट्यूट्स और चार कैंसर इंस्टीट्यूट शामिल हैं। इसे 80 के दशक में रावेंद्र राव और उनके भाइयों डॉक्टर सुरेंद्र और देवेंद्र राव द्वारा लॉन्च किया गया था। ये परिवार तेलंगाना के पूर्व मुख्यमंत्री केसीआर से ताल्लुक रखता है। इस समूह पर तेलंगाना की पूर्ववर्ती केसीआर सरकार द्वारा लाभ पहुँचाने के आरोप लगाए गए थे। दिलचस्प बात यह है कि इस समूह ने वित्तीय वर्ष 19-20 में भाजपा को ढाई लाख रुपए का चंदा दिया। ढाई लाख कम था भाई, ढाई लाख सिर्फ़। अरे इसमें तो काम ही नहीं चलता, दांत गीला नहीं होता। तो फिर दिसंबर 2020 में पूरे तेलंगाना में इसके कई परिसरों पर छापेमारी की गई। इस तलाशी अभियान के बाद के वित्तीय वर्षों में यशोदा हॉस्पिटल समूह ने भाजपा को 21-22 में 10 करोड़ रुपए और 22-23 में 5 लाख रुपए का चंदा दिया। हेट्रोफार्मा हैदराबाद स्थित कंपनी भारत की सबसे बड़ी दवा बनाने वाली कंपनियों में से एक है। बीआरएस के राज्यसभा सदस्य और सबसे अमीर सांसद बी पार्थसारथी रेड्डी से चलाते हैं। उन्होंने साल 2022 में तिरपन सौ करोड़ रुपए की संपत्ति घोषित की थी। समूह ने 19-20 में हेट्रो ड्रग्स के माध्यम से भाजपा को 25 लाख रुपए दान किए। हेट्रो लैब्स ने 2014 में 50 लाख रुपए और 2017 में 2 लाख रुपए का चंदा दिया था। समूह ने दो बार दान के ज़रिए 2021 में 1 करोड़ रुपए और अक्टूबर 2021 में टैक्स छापे के बाद इसने प्रूडेंट ट्रस्ट के माध्यम से और ज़्यादा रकम जो है वो दान करी। फरवरी 2022 में 5 करोड़ रुपए, 22-23 में सवा पाँच करोड़ रुपए। इस बीच 22-23 में उनकी कंपनी हेट्रो लैब्स के ज़रिए भी चार करोड़ बीस लाख रुपए का दान भाजपा को किया गया।
Future gaming and hotel services private limited, इसकी बड़ी गजब की कहानी है। भारत की सबसे बड़ी लॉटरी कंपनी का अनुमानित कारोबार सात हज़ार करोड़ रुपए है और इसका नेतृत्व स्वघोषित लॉटरी किंग और विवादों में हमेशा रहने वाले व्यवसायी सेंटियागो मार्टिन करते हैं। मई 2019 में आयकर विभाग ने कंपनी से जुड़े 70 स्थानों की तलाशी ली और अगले वित्तीय वर्ष मार्च 2021 में 100 करोड़ रुपए की राशि के साथ कंपनी प्रूडेंट इलेक्टोरल ट्रस्ट की सबसे बड़ी दानकर्ता बन गई। ये प्रूडेंट इलेक्टोरल ट्रस्ट क्या है? भाजपा को यहाँ से इलेक्ट जो चंदा है वो जाता है, इलेक्टोरल ट्रस्ट बना के रखा गया है। तो प्रूडेंट ने उस साल अपने कुल 245 करोड़ रुपए में से चौरासी परसेंट बीजेपी को दिए। 2022-23 में फ्यूचर गेमिंग ने बीजेपी को सीधे पाँच करोड़ रुपए का चंदा दिया। सभी प्रकार के राजनेताओं का समर्थन करने वाले मार्टिन पर इससे पहले भी कई मामले दर्ज हो चुके हैं। इन सब विवादों के बीच उनके बेटे चार्ल्स जोसेफ मार्टिन को 2015 के वरिष्ठ में वरिष्ठ नेता, भाजपा के वरिष्ठ नेता राम माधव ने भाजपा में शामिल कर लिया था। तो ये संटियागो मार्टिन जो है, इसका बेटा भाजपा में आ चुका है। के ए एल एस डिस्टिलरीज, ये तमिलनाडु की सबसे बड़ी शराब कंपनियों में से एक है। ये तमिलनाडु राज्य विपणन संघ निगम को सस्ती शराब की आपूर्ति करने वाली प्रमुख कंपनियों में भी शामिल है। इसके मालिक एस वासुदेवन है। कंपनी पर अगस्त 2019 में आयकर विभाग ने छापा मारा था, जिसमें 300 करोड़ रुपए की टैक्स चोरी का दावा किया गया। अगले ही वित्तीय वर्ष इस कंपनी ने बीजेपी को पांच करोड़ का चंदा दिया। चट छापा चट चंदा। इसके बाद 2021-22 में तीन करोड़ रुपए और दिए और उसके बाद के साल 2022-23 में दो लाख रुपए और दिए। कंपनी के एक शीर्ष अधिकारी ने न्यूज लॉन्ड्री की टीम को बताया कि वे राजनीतिक दलों को चंदा देते हैं और उन पर कोई दबाव नहीं है। उन्होंने कहा, हम सभी को हमारे उनकी जरूरतों और हालात के आधार पर चंदा देते हैं। कंपनी के शीर्ष अधिकारी को तो ये बोलना ही पड़ेगा, नहीं तो फिर से पहुँच जाएगी ईडी। आगे चलते हैं दोस्तों। इतना डिटेल्ड तो आपने कभी भी किसी भी वीडियो में नहीं देखा होगा, इसलिए ध्यान लगा के सुनिए। ये दुनिया के सबसे बड़े एक्सटॉर्शन रैकेट की बात हो रही है ना, इसलिए आपका पूरे धैर्य के साथ सुनना बेहद जरूरी है। ये हमारे देश को किस तरह से बेचा जा रहा है। चिरपाल इंडस्ट्रीज लिमिटेड, ये एशिया के सबसे बड़े डेनिम निर्माताओं में से एक हैं। अहमदाबाद स्थित इस फर्म का मालिकाना हक वेद प्रकाश चिरीपाल के पास है, जिनका पैकेजिंग और शिक्षा क्षेत्रों में भी दखल है। समूह ने वित्तीय वर्ष 2019-20 में भाजपा को सवा दो करोड़ रुपए दिए, फिर अगले दो वित्तीय वर्षों में कुछ नहीं दिया। ये तो बड़ी गड़बड़ बात हो गई।
नहीं दोगे तो कौन पहुंचती है? ईडी। तो जुलाई 2022 में ईडी की छापेमारी हुई, जिसमें 10 करोड़ रुपए की बेहिसाब नकदी बरामद करने का दावा किया गया। और जैसे ही छापामारी हुई क्या हुआ? चट छापा झट चंदा के हिसाब से इसके बाद कंपनी ने वित्तीय वर्ष 2022-23 में भाजपा को दो करोड़ इकसठ लाख रुपए का दान किया। ललिता ज्वेलरी, चेन्नई स्थित इस फर्म के मालिक एम किरण कुमार हैं। इसने वित्तीय वर्ष 2021-22 में भाजपा को एक करोड़ का चंदा दिया। ये चंदा आयकर विभाग के मार्च 2021 में इससे जुड़े परिसरों की तलाशी के बाद दिया गया। विभाग ने कंपनी पर सैकड़ों करोड़ रुपए की अघोषित आय अर्जित करने का आरोप लगाया था। आगे चलते हैं। Aurobindo realty and infrastructure private limited, ये हैदराबाद स्थित फार्मा दिग्गज अरविंदा फार्मो की रियल एस्टेट शाखा है। अरविंदा फार्मो की शुरुआत 1986 में पीवी राम प्रसाद रेड्डी ने करी थी। वित्तीय वर्ष 2020-21 में कंपनी ने भाजपा को 9 करोड़ का चंदा दिया। अगले वित्तीय वर्ष में कुछ नहीं दिया। फिर से याद रखिए, चट छाप चट छापा झट चंदा। उस हिसाब से फिर नवंबर 2022 में ईडी ने अरविंदो फार्मा के निदेशक शरत चंद्र रेड्डी को गिरफ्तार कर लिया। ये शरत चंद्र रेड्डी वही है जिसकी शिकायत पे ईडी ने अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार करके रखा है। रेड्डी का नाम दिल्ली शराब नीति के मामले में भी जुड़ा है, उन पर शराब लाइसेंसिंग प्रक्रिया में रिश्वत का आरोप लगा। तो भैया ये जो आदमी है इसने तुरंत दे दिया बीजेपी को चंदा और ये अपना निकल गया बाहर और ईडी की तरफ से गवाह बना के अरविंद केजरीवाल को अलग फंसा दिया। माहिरा वेंचर्स प्राइवेट लिमिटेड, जिसे अरविंदो फार्मा की रियल एस्टेट शाखा औरो इंफ्रा प्राइवेट लिमिटेड के रूप में नामित किया गया था, उसने 2020-21 में भाजपा को एक करोड़ का दान दिया। सिंटेक्स इंडस्ट्रीज लिमिटेड, आपने कई बार एक जो सिंटेक्स बनाने वाली जो कंपनी है उसका नाम सुना होगा, जो टंकी बनाती है आ, आ, पानी की, कपड़े का कारोबार भी करती है भाई ये कंपनी। तो तो कपड़े का कारोबार करने वाली अहमदाबाद स्थित इस फर्म के मालिक अमित पटेल और राहुल पटेल हैं। दिसंबर 2017 में ईडी ने इनके यहाँ तलाशी ली, जिसमें 48 करोड़ की संपत्ति जब्त की गई। जैसे ही ये हुआ तो 2019-20 में इस कंपनी ने भाजपा को एक करोड़ का चंदा दिया। अब हल्दीराम का भुजिया भी आप खाते होंगे कई बार, तो उनके यहाँ भी यही काम हो चुका है। तो हल्दीराम स्नैक्स प्राइवेट लिमिटेड, इस मशहूर खाद्य श्रृंखला कंपनी पर दिसंबर 2018 में टैक्स अधिकारियों ने छापेमारी की। चट छापा झट चंदा। आरोप था कि कंपनी 150 करोड़ के टैक्स चोरी कर रही है, जिसके बाद में वित्त वर्ष 2019-20 में इसने भाजपा को इकतीस लाख ग्यारह हजार रुपए और फिर 2020-21 में 25 लाख का चंदा दिया। प्रभु शंकर अग्रवाल इसके मालिक हैं। तो जिनको भी लग रहा है कि मोदी सरकार में अर्थव्यवस्था बड़ी अच्छी चलेगी, तो अगर आपकी कंपनी अच्छा काम करती है तो फिर पहुंच जाएगी ईडी, ईडी पहुंच गई तो इधर छापा उधर चंदा, यही काम को करते रहेंगे। आंखें खोलिए। SPML ओम मेटल्स, इससे पहले Om metals infra project limited के नाम से जाना जाता था, यह हाइड्रोमैकेनिकल उपकरणों का कारोबार करती है। इसका मालिकाना हक ओम कोठारी समूह के पास है, जिसके रियल एस्टेट, मनोरंजन, ऑटोमोबाइल और हॉस्पिटैलिटी आदि क्षेत्रों में भी कारोबार हैं। इस समूह को 2018 में रा, राजस्थान की बनास नदी पर बांध बनाने के लिए 615 करोड़ का ठेका दिया गया। इसके बाद जुलाई 2020 में दिल्ली में मुख्यालय रखने वाली इस कंपनी से जुड़े कई स्थानों पर टैक्स अधिकारियों द्वारा तलाशी की गई। इस दौरान बांध अनुबंध से जुड़े लेन देन में अनियमितताओं का आरोप लगाया गया। कंपनी के मालिक तत्काल कंपनी के मालिक उस समय के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के करीबी माने जाते थे। कांग्रेस ने कंपनी के खिलाफ कार्रवाई को प्रतिशोध करार दिया। इसके बाद वित्तीय वर्ष 2021-22 में कंपनी ने भाजपा को 5 करोड़ का चंदा दिया। महालक्ष्मी समूह, असम स्थित ये कंपनी जिसके मालिक नवीन सिंघल हैं, सिंघल पर अक्सर इरेगुलरिटीज का आरोप लगता रहा है। 2011 में सीबीआई छापे के बाद 2012 में दायर एक आरोप पत्र में कंपनी और नवीन सिंघल पर आवंटित कोयले को खुले बाजार में बेचने का आरोप लगाया गया था। 2016 में एक दूसरे आरोप पत्र में उन पर असम के हैलाकांडी में कोयला खरीद में इरेगुलरिटी का आरोप लगाया गया। फिलहाल दोनों मामलों की सुनवाई लंबित है। दिसंबर 2020 में कोयला घोटाला मामले की जांच को लेकर इनकम टैक्स अधिकारियों द्वारा सिंघल से जुड़े जो परिसर है उनकी तलाशी ली गई। इसके बाद समूह ने वित्तीय वर्ष 2020-21 में भाजपा को 2.85 करोड़, 21-22 में 7.45 करोड़, 22-23 में 1.49 करोड़ रुपए का चंदा दिया। पिछले साल कथित कोयला संबंधित इरेगुलरिटी के दो मामलों में सीबीआई द्वारा नामजद होने के बावजूद इसी समूह को अरुणाचल प्रदेश की सबसे बड़ी कोयला खदान भी दे दी गई। बीजीआर माइनिंग इंफ्रा, हैदराबाद स्थित इस कंपनी की स्थापना बीजी रेड्डी ने की थी। कंपनी के निदेशक रोहित बथीना और उनके सहयोगी प्रभात कुमार पर 2017 में एनटीपीसी के एक वरिष्ठ अधिकारी के द्वारा हवाला चैनलों के माध्यम से रिश्वत की व्यवस्था करने के आरोप में सीबीआई द्वारा मामला दर्ज किया गया था। जुलाई 2019 में एनटीपीसी ने उसी सीबीआई मामले का हवाला देते हुए छत्तीसगढ़ और झारखंड में बीजीआर को दिए खनन कॉन्ट्रैक्ट को रद्द कर दिया। खनन खनन अनुबंध की समाप्ति के पाँच महीनों के बाद बीजीआर ने 31 अक्टूबर 2019 को भाजपा को पाँच करोड़ रुपए दिए। पिछले साल फरवरी में एनटीपीसी ने झारखंड में केरनदारी की जो प्रोजेक्ट के लिए अपना उच्चतम मूल्य का का खदान डेवलपर और ऑपरेटर कॉन्ट्रैक्ट जिसकी कीमत लगभग बीस हज़ार चार सौ करोड़ रुपए है, वो इस कंपनी को दे दिया। भाजपा ने पाँच करोड़ रुपए की रिश्वत खा गई इसमें। अब ये देखना है भाई कि इन दानदाताओं को कुछ अनुचित लाभ मिला है कि नहीं। इस बीच कुछ अन्य कंपनियों पर सरकार से अनुचित लाभ प्राप्त करने का भी आरोप लगाया गया है कि उन्होंने भाजपा को दान भी दिया है। मणिपुर के सेनापति ज़िले में एस एन पवई और गुजरात से एग्रोसेल इंडस्ट्रीज़ प्राइवेट लिमिटेड ऐसी कुछ कंपनियों में शामिल हैं। सर, सड़क निर्माण अनुबंध के लिए फर्जी बैंक गारंटी जमा करने के लिए राष्ट्रीय राजमार्ग और अवसंरचना विकास निगम लिमिटेड द्वारा एस एन पवई पर 2016 से पाँच साल के लिए प्रतिबंध लगा दिया गया था, लेकिन 2019 में प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत इन्हें आठ कॉन्ट्रैक्ट दिए गए और, और इसने 2021-22 में भाजपा को 3.47 करोड़ रुपए का दान दिया। आगे चलते हैं। पाँच साल पहले महाराष्ट्र के तत्कालीन मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने एक कंपनी को दो करोड़ रुपए के संपत्ति कर का भुगतान करने से ही छूट दे दी। चुनाव आयोग द्वारा जारी डाटा से पता लगता है कि उसी कंपनी ने 7 मई 2019 से 10 जनवरी 2024 तक एक करोड़ रुपए 185 करोड़ रुपीस के इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदे। ये टोरेंट ग्रुप कंपनी का समूह है जिसकी सहायक कंपनियाँ टोरेंट पावर लिमिटेड और टोरेंट फार्मास्यूटिकल लिमिटेड है। इसकी दोनों कंपनियाँ चुनाव आयोग की वेबसाइट पर अपलोड किए गए दस्तावेज़ में चुनावी बॉन्ड के खरीदारों के रूप में दर्ज है। ध्यान देने वाली बात यह है कि समूह के मानद चेयरमैन सुधीर मेहता को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का करीबी माना जाता है। और सूत्रों से यह बात का भी पता चला है कि 2007 से लेकर 2014-15 तक कंपनी ने भाजपा को 33 करोड़ रुपए से अधिक का चंदा दिया है। आगे चलते हैं दोस्तों कि किस तरह से फ़ायदा पहुँचाया गया। चुनाव आयोग के द्वारा सार्वजनिक की गई ताज़ा जानकारी में सामने आया है कि हैदराबाद स्थित मेघा समूह ने भारतीय जनता पार्टी को सबसे ज़्यादा छह करोड़ रुपए का चंदा दिया है। दूसरे नंबर पे मुकेश अंबानी की रिलायंस से जुड़े लोग और कंपनियाँ हैं जिसने 545 करोड़ रुपए का भाजपा को चंदा दिया है। केवंटर समूह ने भी इस भगवा पार्टी को भारतीय जनता पार्टी को साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए का चंदा दिया है, जिसके कारण वे इस सूची में तीसरे नंबर पे हैं। इसके बाद आता है आदित्य बिरला समूह, जिसने भाजपा को दो सौ पचासी करोड़ रुपए दिए हैं। वहीं भारती एयरटेल ने 236 करोड़ रुपए के चुनावी बॉन्ड भाजपा को दिए हैं। ये भारती एयरटेल ने वन वेब के नाम से 5G का स्पेक्ट्रम को ले लिया और उसके बाद में हम देखते हैं कि चुनावी जो उन्होंने बॉन्ड खरीदे हैं वो उसके बाद की तारीखों के हैं पूरे। भाजपा द्वारा अप्रैल 2019 से 2024 के बीच 6060 करोड़ के बॉन्ड भुनाए गए। 6060 करोड़ पांच सालों में। ये 6060 करोड़ का आंकड़ा हमें कम दिखाई देता है, लेकिन वो पी प्रभाकर जो हैं, जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर है, उनके जो पति हैं, वो इसलिए कह रहे हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा समूह है क्योंकि लाखों करोड़ों रुपए के जो प्रोजेक्ट्स हैं ना, वो उनको दे दिए गए हैं ये सारे पैसों को लेके। ऐसे में गौरतलब है कि इसमें से एक तिहाई से ज्यादा का दान केवल इन्हीं कंपनियों से आया है। कैसे आया है वो देखते हैं। मेघा समूह के द्वारा भाजपा को दिए गए छह करोड़ में पांच करोड़ रुपए हैदराबाद आधारित मेघा इंजीनियरिंग के थे, जबकि 80 करोड़ रुपए उसी की सहायक कंपनी गाजियाबाद आधारित वेस्टर्न यूपी पावर ट्रांसमिशन से आए थे। सभी दलों को दिए दान का हिसाब लगाएं तो इस समूह ने ग्यारह करोड़ के चुनावी बॉन्ड खरीदे थे, जिसमें भाजपा को छप्पन परसेंट का हिस्सा मिला था। रिलायंस से संबंधित जो कंपनी है उसके बारे में जानते हैं। रिलायंस समूह से जुड़ी कंपनियों ने मिलकर भाजपा को 545 करोड़ रुपए दिए और दान देताओं में दूसरे नंबर पे हैं। हम सभी जानते हैं कि एक मोबाइल नेटवर्क से दूसरे मोबाइल नेटवर्क में जो टैरिफ लगता था उसको भारत की जो ट्राई है, जो सरकारी कंपनी है, उसने तकरीबन 30 परसेंट तक कम कर दिया। ये इसलिए किया गया ताकि जियो को लाभ पहुंचे, क्योंकि जियो जो है वो उसी समय वो बाजार में दाखिल हो रही थी। तो उसके बदले में क्या किया गया कि 545 करोड़ रुपए दिए गए और देने के लिए इन्होंने डायरेक्टली रिलायंस के नाम से नहीं दिए। इसका तकरीबन 69 परसेंट हिस्सा मुंबई की quick supply chain private limited ने दिया, जिसने 375 करोड़ रुपए दिए थे। बचे हुए 170 करोड़ अंबानी के करीबी सुरेंद्र लुनिया, रिलायंस के अधिकारी जैसे लक्ष्मीदास मर्चेंट और के रामाचंद्रन राजा और अन्य कई कंपनियों के बोर्ड के सदस्य सत्यनारायण मूर्ति वीरा वेंकट से आए। इन कंपनियों द्वारा खरीदे बॉन्ड का 94 परसेंट हिस्सा भाजपा को मिला। केवेंटर समूह ने भाजपा को साढ़े तीन सौ करोड़ और एग्जैक्टली 351.92 करोड़ दिए। ये पैसा चार कंपनियों के माध्यम से दिया गया।
आदित्य बिरला ग्रुप, आदित्य बिरला ग्रुप ने भाजपा की जेब में 285 करोड़ रुपए डाले और भाजपा के चौथे सबसे बड़े दानदाता के रूप में उभरे, के रूप में सामने आए। ये रुपए पांच शाखाओं के माध्यम से दिए गए थे, Grasim industries limited, ABNL investment limited, Birla carbon India private limited, Utkal alumina international private limited और SL mining and industries limited. Five पांच सौ पचपन दशमलव आठ करोड़ रुपए के कुल दान में भाजपा को 51% दिया गया। आगे चलते हैं। भारतीय एयरटेल समूह, जो कि आपके वन वेब का जो मैं आपको बात बता रहा था कि सुनील भारती की भारतीय एयरटेल ने भाजपा को चार कंपनियों के माध्यम से 236.4 करोड़ रुपए दिए। इनमें Bharti Airtel limited, Bharti Airtel current AC, GCO, Bharti Infratel और भारती टेलीमीडिया शामिल हैं। इसका सबसे बड़ा हिस्सा भारती एयरटेल से आया, जिसने 183 करोड़ रुपए दिए। इस समूह ने 247 करोड़ के बॉन्ड खरीदे, जिसमें भाजपा को 96% मिला। वेदांता, ये समूह जो है ये बुरी तरीके से बैंक के कर्जों से घिरा हुआ है। बाहर निकलने के लिए क्या रास्ता निकाला? 400 करोड़ रुपए के कुल चुनावी बॉन्ड खरीदने वाले मेटल और खनन समूह वेदांता ने भाजपा को 230 करोड़ रुपए दिए। और ये किस तरह से ये पूरी चीज को रचा गया था, देखिए, अगर आपको लगता है कि 2003 में जो एनडीए की सरकार है ये उन्हीं के समय में ये शुरू हो चुका था। एनडीए जो सरकार थी उसने इलेक्टोरल जो लॉज हैं, जो बॉन्ड है, उनको लेके आया था, ठीक है, और ये कह दिया था कि ये जितने डोनेशन हैं ये 100%, 100% टैक्स डिडक्टिबल हैं। 2018 में ये स्कीम को फिर से जो सरकार है वो लेके आई, नोटिफाई करी और इस बार एकदम खुला मैदान छोड़ दिया गया, जितना चाहे आप उतना पैसा दीजिए और किसी को बताने की जरूरत नहीं है। 2023 में सुप्रीम कोर्ट ने इस पे जो है अपने ऑर्डर को रिजर्व किया, ठीक है, और ये फिर 2024 आते आते इस पूरी स्कीम को ही हटा दिया गया। तो ये हमारे सामने में दोस्तों, अगर आप गौर करेंगे तो हमारे देश में ये चल रहा है। जैसे मैं देखता हूं लोग नहीं देखते हैं, जुल्म होता है कहीं और कहीं देखते हैं, जिधर आया था, जिधर तीर जिधर से आया था मेरे शहर के लोग कितने सादा हैं कि मरहम भी वहीं देखते हैं। तो अगर किसी को भी ऐसा लग रहा है कि भाजपा सरकार में कोई सवर्ण हिंदू या कोई भी लोग उनको इसलिए सपोर्ट कर रहे हैं कि हमारा काम धंधा अच्छे से चलेगा, हम तो बड़े पूंजीपति बनेंगे। तो याद रखिएगा कि उनका एक ही कुल मिला के है मंत्रा, चट छापा झट चंदा, न हम सफर न किसी हम नशी से निकलेगा, हमारा पांव का कांटा हम ही से निकलेगा। मैं जानता था जहरीला सांप बन बन कर तेरा खुलूस मेरे आस्तीन से निकलेगा। तो इसलिए दोस्तों आखिरी में मैं अपनी बात को खत्म करते हुए आपसे सिर्फ यही कहना चाहता हूं कि भाई मैं अपने वोट को इंडिया अलायंस को जाके दूंगा, मैं ये नहीं कहूंगा कि आपको किसको वोट करना है। मैं सिर्फ आपको ये बताऊंगा कि इन सारे चीजों को देखते हुए मुझे ऐसा लगता है कि हमें एक समग्र शक्ति के रूप में उभर के सामने आना चाहिए। और मेरी जो राजनीतिक बुद्धि है वो मुझे यही कहती है कि मेरे सामने अभी इंडिया अलायंस ही एक अकेला ऑप्शन खड़ा है। मैं आपसे ये नहीं कहता कि आप किसको जाके वोट दीजिए, मैं सिर्फ ये बता रहा हूं कि मैं किसको वोट करने वाला हूं।